हेलो फ्रेंड्स मैसल गौराव और यूर वाचिंग अपडेट पंट यूट्यूब चैनल दोस्तो आज मैं आपके लिए लिकर आया हूँ 8 नॉमबर 2020 यानि आज हुए उत्राखंट B.A.D. इंटरेंस एक्जैम की आंसर कीज आज हम उत्राखंट B.A.D. इंटरेंस एक्जैम में पूछे गए सभी सब्जेक्ट की आंसर की आपके साथ डिसकस करने वाले हैं दोस्तो अगर आपको यह वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक करें और आपके जितने भी फ्रेंड्स ने भी यह इंटरेंस एक्जैम का पेपर दिया है उन्हें ये वीडियो जादा से जादा शेयर करें तो आएए सुरू करते हैं फ्रेंड बात करते हैं जनरल नॉलेज और रीजनिंग की तो सबसे पहला कोशन है निमलिकित में से कौन सी उत्राखंड की नदी नहीं है यह है गंडग नेक्स है निमलिकित में से कौन गंगा की सायक नदी नहीं है यह है चंबल कोशन नमबर 53 है निमलिकित में से कौन सा मंदिर पंच के दारों में सम्मेलित नहीं है यह है बागनात कोशन नमर 54 है निमलिकित में से कौन मैकसे से पूरुसकार से सम्मानित है यहाँ है उत्राखंड के चंडरी पर साथ भट कोशन नमर 55 है वरतमान में भारती क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI के अध्यक्स कौन है तो BCCI के अध्यक्स है सौरव गाउगली कोशन नमर 56 है भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ CDS कौन है यहाँ है जनरल विपिन रावत नेक्स है भारती रिजर्व बैंक के वरतमान गवर्नर कौन है यहाँ है सक्तिकांदास कोशन नमर 58 है निमलिकित में से कौन सा दे सार्क का सदस्चे नहीं है यहाँ है म्यानमार नेक्स है डबलू एचो के वरतमान महानी देशक कौन है यहाँ है टेड्रोस ए गैब्रेशियस कोशन नमर 60 है सन्युक्त रास संगठन यूएनो के वरतमान महासचिप कौन है यह है एंटोइनियो गुटरेज कोशन नमर 61 है भारत में परमानु उर्जा के जनक किसे माना जाता है यह माना जाता है हूमी जहाँगीर भाबा को नेक्स है वरतमान में केंडी स्वास्त मंत्री कौन है यह है डॉक्टर हर्सवर्दन नेक्स असम की राजधानी कौन सी है यह है डिस्पुर उसके बाद है अनंत पदमना मंदिर किस नगर में स्टेता यह है त्रुवंतम पुरम पे नेक्स कोशन है इमलिकित में से कौन केंसासित प्रदेश नहीं है यह है आपका गोवा नेक्स है भारत के किस राजी में पूरप का किस राजी को पूरप का स्कॉटलेंड कहा जाता है यहां कहा जाता है मेगालिया को कोशन नमबर 67 है संगलोक सेवा योग के वर्तमान अध्यक्स कौन है यहां है प्रदीप कुमार जोसी कोशन नमबर 68 है एवरेस चोटी को विजय करने वाली परदम भारती महीला कौन ती यह थी बचेंद्रीपाल कोशन नमबर 69 है उत्राखंड विधान सबा में निर्वाचित सदस्चों की संख्या कितनी है यहां 70 कोशन नमबर 70 है नमलखित अभी 懇नता हूं मैंसे किसे दादा सthere फाल के संवान पराप नहीं हुआ तो किसे संवान पराप नहीं हुआ ता यहोते संमी कपूर कोशन नमबर 71 है नमलखित मैंसे कौन आयोग सिक्सा से संबंदित नहीं है तो यहोता साइमन आयोग साइमन कमिशन Question No. 72 है भारत में पंचायती राज प्रणाली सरपतम किस राज द्वारा आरम की गई यह आरम की गई राजिस्तान द्वारा लोथल इस्तित है कहां इस्तित है भारत में Question No. 74 है उत्राखंड का लोग सेवा आयोग है कहां पे उत्राखंट का लोग से वायोग है हरिद्वार में कोशन नमबर 75 है साइकाल का तारग किस क्रह को कहते हैं इवनिंग स्टार ये कहा जाता है सुकर को कोशन नमबर 76 है उत्राखंट प्रदेश की सबसे उची चोटी कौन सी है तो यहा है नंदा देवी Q77 है मुहनी अट्टम नित्य विक्सित हुआ कहा हुआ केरल में Q78 है Operation Blackboard कारिक्रम किस से संबन दित है तो यह संबन दित है प्राथमिक सिक्सा से Q79 है रक्त का थक्का जमाने में कौन सा विटामिन सरवार्दिक साहयक होता है यह होता है विटामिन के Q80 है एक चैक भुकतान की वैत्ता अवदी है जो यह Q80 है यह RBA के देट लाइन के द्वारा 6 महीने से 3 महीने कर दी गई थी लेकिन इसमें 3 महा तो कहीं ऑप्शन पे दिया यह नहीं है तो यह हो एक Q80 है जो अभी डाउट पे है Q81 है अध्यापक सिक्सा के लिए वैधानिक संस्ता है अध्यापक सिक्सा के लिए वैधानिक सिक्सा कौन सी है यह है N-C-T-E Q81 है वंदे मात्रम ट्रेन चलती है वंदे मात्रम कहां से कहां तक चलती है यह चलती है दिल्ली से वारान सितक के लिए question number 83 है औ बौ का पिता है लेकिन बौ औ का पुत्र नहीं है तो अगर औ बौ का पिता है और बौ उसका पुत्र नहीं है तो बौस का क्या होगा पुत्री होगी so option C is the right answer question number 84 है odd one out है जिसमें से हमें odd choose करना है जिसमें अगर हम option B की बात करें तो पहला और चोटा लास्ट अलफाबेट capital letter में नहीं है जबकि बाकी सभी में first and last alphabet capital letter में है question number 85 है निम्लिकित में से भिन्न को चुनिए है अगर हम बात करें और सारे option हों की तो सभी option हो का जो प्रतियक digit का साम है वो 21 है जो तीन से divisible है but option D का जो digit का सम है वो तीन से divisible नहीं है next question है निम्लिकित में से कौन दूसरों से भिन्न है अगर बात करें 86 की तो challenger जो है right answer है क्योंकि बाकी तीनों जो है ग्रह है but challenger कोई ग्रह नहीं है next है series की बात करते हैं जिसमें अगर हम बात करें series की तो फर्स में 5 का difference है then 10 का difference है and then 15 का difference है so 30 plus 15 होता 45 option C is the right answer question number 88 to 91 है नीचे दिये गए चित्र में 3 वरत हैं जिसमें हमें एक दूसरे को काट रहे हैं और उन में से संक्या से हमें कुछ question पूछे गए हैं friends बात करते हैं जो कलाकार हैं परन्तु गायक नहीं है खिलाडी जो कलाकार है किंतु गायक नहीं है अगर बात करें इनकी तो फिर खिलाडी जो कलाकार है लेकिन गायक नहीं है तो option ये तो सब eliminate हो जाएंगे so option B is the right answer option C is the right answer B is the right answer नेक्स है कलाकार जो ना खिलाडी हो ना ही गायक है तो option B is the right answer question 90 है खिलाडी जो गायक है परंदू कलाकार नहीं है उसके लिए right answer option D है next है खिलाडी लोग जो कलाकार भी है और गायक भी है तो right answer है option C question 92 है दादा साहे फालके ने राजा हरीश्चन फिल्म कब निर्देशित की थी तो यहां की थी 1913 में question 93 है भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है ते कौन करता है रास्पती question 94 है भारत के किस राज में सबसे प्राचीन नालंदा विष्व विध्याले स्थापित था तो यह था कहां पे बिहार में option B is the right answer question 95 है इंडरा काधी मुक्त विष्व विध्याले कब स्थापित किया गया था यह स्थापित किया गया था question 98 है उत्राखंट राज के किस सहर में लाल बहादूर सास्त्री लाल बहादूर अकैदमी स्थित है यह है मसूरी में question 99 है पूर्व रास्पती स्वर्गी एपी जे कलाम द्वारा लिखित आउडियो पुस्तक विंक्स ऑफायर के पीछे किसकी आवाज है अगर बात करें आवाज की तो यह है ग्रीस करनाट की question 100 है उत्राखंट राज के किस सहर में एम से है तो यह है रिसी केस में friends यह आज हुए B8 के exam के paper का solution है बागी subject का भी solution जल से जल मैं आपको provide कर दूँगा आज ही या कल तक हमारे संद बने रहने के लिए जुड़े रहिए update point यूट्यूब चैनल से channel को subscribe करें और bell icon को press करें